Hello students, welcome to this YouTube channel. हम CPCT EXAM के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर कर रहे हैं जो कि कंप्यूटर के हैं। ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और इनके रिपीट होने की 100% चांसेस बनते हैं। तो आप इन सारे क्वेश्चन को अच्छे से याद रखें और CPCT EXAM को क्वालिफाई करने के लिए आपको प्रैक्टिकली तौर पर तैयार होना पड़ेगा, क्योंकि इस एग्ज़ाम में प्रैक्टिकल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर अभी तक आपने पुराने वीडियोज़ नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियो सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं। विंडोज़ एक्सप्लोरर क्या है? विंडोज़ में फाइल प्रबंधन करने का एक एप्लीकेशन है विंडोज़ एक्सप्लोरर। माइक्रो कंप्यूटर की नियंत्रण इकाई जो एक छोटी चिप पर फैब्रिकेट की हुई होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं। कौन सा ऑप्शन या कौन सा सॉफ्टवेयर एक विशिष्ट उपयोग और अनुप्रयोग के लिए डिज़ाइन किए गए कार्यक्रमों का एक समूह होता है? Application software. आपेक्षिक रूप से निम्नलिखित में से कौन सा सबसे तेज भंडारण माध्यम है? रजिस्टर सबसे तेज भंडारण माध्यम के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। सबसे फास्ट रजिस्टर ही होता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक टच स्क्रीन टेक्नोलॉजी नहीं है? याद रखना, ऐसी कौन सी टच स्क्रीन एक टेक्नोलॉजी नहीं है, इनमें से वो ऑप्शन कौन सा होगा? डिजिटल। फ्लैश मेमोरी को निम्न में से क्या कहा जाता है? फ्लैश मेमोरी का दूसरा नाम क्या है? तृतीयक मेमोरी। निम्न में से चरण दर चरण होते हैं जो कंप्यूटर को बताते हैं कि यह कैसे काम करता है। एक एल्गोरिदम होता है जो चरण दर चरण सिस्टम को यह बताता है कि इसमें कार्य किस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप होगा। किसने किसी संख्या को जोड़ने के लिए यांत्रिक कैलकुलेटर का आविष्कार किया था? यांत्रिक कैलकुलेटर का आविष्कार ब्लेज पास्कल ने किया था।
कोबोल निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? कोबोल निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? कोबोल एक हाई लेवल लैंग्वेज है, उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा। निम्न में से किस मेमोरी में अभिगमन समय अपेक्षाकृत कम होता है? निम्न में से किस मेमोरी में अभिगमन समय अपेक्षाकृत बहुत ही कम होता है? कैश मेमोरी में। निम्नलिखित में से कौन बायोमेट्रिक सेंसर की विशेषता नहीं रखता? निम्न में से कौन सा ऑप्शन है जो बायोमेट्रिक सेंसर की विशेषता नहीं रखता? एक रक्त समूह की प्रोसेस बायोमेट्रिक सेंसर की प्रोसेस नहीं है। कंप्यूटर डिस्प्ले डिवाइस के संबंध में एलईडी का पूरा नाम क्या होगा? एलईडी का फुल फॉर्म क्या होगा? Light emitting diode. बच्चों, CPCT के एग्ज़ाम में फुल फॉर्म, शॉर्टकट की, फंक्शन की, न्यूमेरिकल की और अल्फ़ा न्यूमेरिकल की, इन सबको अच्छे से कंप्लीट कर लेना, क्योंकि यहाँ से 10 से 12 क्वेश्चन कंप्लीट होंगे। CPCT को एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए हमको कुछ ऐसी रणनीति अपनाना होगी ताकि हमारे उनचालीस नंबर आ ही जाए। आपको भी पता होगा कि CPCT EXAM में प्रैक्टिकली क्वेश्चन ज़्यादातर फ्रेम होते हैं और इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के साथ साथ हमें CPCT के लिए कंप्यूटर और हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग पर भी बहुत ज़्यादा जोर देना होता है। नॉन टेक का भी आप अच्छे से ध्यान रखें, मैथ्स को, रीजनिंग को, जीके के क्वेश्चन को आप अच्छे से बनाने की कोशिश करना, तब जाके हम CPCT EXAM को क्वालिफाई कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, ओपन ऑफिस कैल्क में फंक्शन मतलब रो बी थ्री का क्या आउटपुट होगा? थ्री होता है। बच्चों, कुछ क्वेश्चन को तो हमें रटना होता है क्योंकि इस एग्ज़ाम को हमें किसी भी हालत में क्वालिफाई करना है, तो कुछ क्वेश्चन को हमें डायरेक्टली रटना है और कुछ क्वेश्चन को प्रैक्टिकली सॉल्व करना है। तो कुछ क्वेश्चन आप अच्छे से रट लें ताकि हमारे नंबर अच्छे से गेन हो सके। पेन या पेंसिल के चिन्हित उत्तरों वाले उत्तर पत्रकों के मूल्यांकन हेतु हम ओ एम आर सीट का इस्तेमाल करते हैं, जो एम पी पी एस सी लिखित परीक्षा में उपयोग किया जाता है। निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है क्योंकि यहाँ से आवाज़ बाहर की ओर निकलती है।
इनपुट और आउटपुट डिवाइस के डिफरेंस, कौन-कौन से यंत्र कहाँ-कहाँ उपयोग कैसे होते हैं, इनको आप ध्यान रखें ताकि यहाँ से हमारा कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प दिए गए कथनों की सत्यता पर सबसे अच्छा वर्णन करता है? पहला है, सॉफ्टवेयर को भौतिक रूप से छुआ जा सकता है और इसका उपयोग किया तथा देखा भी जा सकता है। सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण हार्ड ड्राइव, मॉनिटर, सीपीयू या स्कैनर, प्रिंटर आदि है। देखिए, ये दोनों ही प्रश्न गलत है क्योंकि सॉफ्टवेयर को ना तो हाथ लगाया जा सकता है ना ही देखा जा सकता है, सिर्फ इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसने जो उदाहरण दिया हार्ड ड्राइव, ये जब हाथ लगा ही नहीं सकते तो हार्ड ड्राइव को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, हाथ लगाकर कैसे टच कर सकते हैं। यूज़ तो किया जा सकता है लेकिन उसे छुआ नहीं जा सकता। मॉनिटर ये भी इस्तेमाल होता है, इसे हम हाथ लगा सकते हैं जबकि सॉफ्टवेयर को हाथ नहीं लगाया जा सकता। ध्वनि के संदर्भ में बढ़ने पर पिच बढ़ जाती है, क्या? आवृत्ति बढ़ने पर। रिजोल्यूशन का अर्थ क्या होता है? गुणवत्ता वाली छवि। क्या आएगा? उच्च रिजोल्यूशन का अर्थ होता है उच्च गुणवत्ता वाली छवि। बी आई ओ एस का पूर्ण रूप क्या होगा? बी आई ओ एस का पूर्ण रूप क्या होगा? बी से बेसिक, आई से इनपुट, ओ से आउटपुट, एस से system. Basic input output system. निम्न में से किस ब्राउज़र को, निम्न में से किस वेब ब्राउज़र को माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया है? माइक्रोसॉफ्ट द्वारा इंटरनेट एक्सप्लोरर को विकसित किया गया है। निम्न में से कौन सा नेटवर्क उपयोग का एक लाभ नहीं है? निम्न में से कौन सा नेटवर्क उपयोग का एक लाभ नहीं है? वायरस से संरक्षण। कौन सा ऑब्जेक्ट होगा जो पहुंच नियंत्रक प्रणाली मतलब एक्सेस कंट्रोल सिस्टम का एक उदाहरण है? एक्सेस कंट्रोल सिस्टम का एक उदाहरण है एक्सेस कार्ड। एक वेब ब्राउज़र किसी वेबसाइट का एक्सेस देने से इनकार कर सकता है या कम से कम यूज़र को चेतावनी दे सकता है जब वे वेबसाइट का क्या समाप्त हो जाएगा? प्रमाण पत्र।
लेज़र प्रिंटर किसका उपयोग नहीं करता? एक रिबन होल्डर का उपयोग नहीं करता। ये क्वेश्चन याद रखें, लेज़र प्रिंटर एक रिबन होल्डर का उपयोग नहीं करता। टी I F F छवियां किस प्रकार की छवियां होती है? असंपीड़ित छवियां होती है। एक कंप्यूटर जो इंटरनेट पर एक वेबसाइट को होस्ट करता है उसे कहा जाता है वेब सर्वर। याद रखें, एक कंप्यूटर जो इंटरनेट पर एक वेबसाइट को होस्ट कर सकता है उसे वेब सर्वर कहा जाता है। प्रिंटिंग की किस तकनीक के प्रिंटिंग की किस तकनीक में धातु के टुकड़ों का उपयोग करके अक्षर बनाए जा सकते हैं? Solid font. विंडोज़ 10 के डिफ़ॉल्ट आइकन कहाँ स्थित होते हैं? विंडोज़ सिस्टम 32 में। किसी फाइल सिस्टम की आउटिंग का अर्थ क्या होता है? किसी निर्देशिका संरचना मतलब डायरेक्टरी स्ट्रक्चर में एक फाइल सिस्टम को संलग्न करना। वेबसाइट निम्न में से किसका संग्रह है? याद रखना, वेबसाइट एक वेब पेज का संग्रह है। फ्रांस रेफरेंस विकल्प एम एस वर्ड 2016 के अंतर्गत निम्न में से किस टैब में उपलब्ध होता है? रेफरेंसेस में। एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड शो शुरू करने के लिए कुंजी का उपयोग होता है, बताइए। एफ फाइव का इस्तेमाल करते हैं। याद रखना, एफ वन से लेकर एफ बारह तक की फंक्शन की जितनी भी है उनका क्या-क्या महत्व है, इसको आप अच्छे से प्रिपेयर रखना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड शुरू एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड को शुरू करने के लिए यहाँ पर एफ फाइव का इस्तेमाल होता है। आगे बढ़ते हैं। एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जो नेटवर्क पर लोगों के समूहों को एक साथ काम करने और जानकारी साझा करने में मदद करता है, क्या कहलाता है? ग्रुपवेयर। ग्रुपवेयर। एम एस वर्ड में निम्नलिखित में से किस बटन मतलब आइकन पर क्लिक करने पर पैराग्राफ और अन्य छपे मार्कर प्रदर्शित होते हैं? शो या हाइड।
एम एस वर्ड में फाइंड एंड रिप्लेस विंडो खोलने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट निम्न में से कौन सा होगा? कंट्रोल प्लस एच। इस प्रकार की शॉर्टकट की आप ध्यान रखें, याद रखें या फिर किसी पेज में आप लिख लें और उसे डेली अपने स्टडी रूम में स्टडी टेबल के सामने रखें, उसे पढ़ते रहें। एम एस वर्ड में फाइंड एंड रिप्लेस विंडो खोलने के लिए हमें कंट्रोल प्लस एच का इस्तेमाल करना होगा। अगर आपको इस तरह की शॉर्टकट की याद नहीं है तो आप एक काम करें, सर्च करें इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की टारगेट 91, तो आपके सामने वो वीडियो आ जाएगा जहां पर ए से लेकर जेड तक के सारे शॉर्टकट की के महत्व उपयोग बताए हैं। अगला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड 2016 में कौन से मेन्यू टैब के अंतर्गत कंपेयर कमांड विकल्प उपलब्ध होता है? रिव्यू के अंदर। एम एस वर्ड 2016 में एक दस्तावेज पर काम करते समय आप एक और मौजूदा दस्तावेज कैसे खोल सकते हैं? आप फाइल में जाकर उसे ओपन करें और सिलेक्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करें। दस्तावेज फाइल में काम को पूरा करने के बाद इसे सहेजने की आवश्यकता होती है। इसके लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? यदि कोई फाइल बन जाती है, काम पूरा हो जाने के बाद उसे रखा जाता है, उसके सुरक्षित रखने की स्पेस के लिए हम किसका उपयोग करेंगे? फाइल मेन्यू पर जाते हैं और वहाँ पर सेव एज पर क्लिक करते हैं। भीम के माध्यम से हम राशि स्थानांतरण कर सकते हैं किसी भी समय, किसी भी समय। निम्न में से कौन सा चार्ट समय के साथ रुझान दिखाई देने के लिए उपयोग किया जाता है? लाइन। कुछ पुराने एम एस वर्ड संस्करणों में चेंज केस विकल्प capitalise each word, capitalise each word को किसके रूप में भी जाना जाता है? टाइटल केस के रूप में। निम्न में से कौन सा एम एस वर्ड 2016 के लेआउट मेन्यू टैब में एक वैध कमांड विकल्प नहीं होता? नेविगेशन पेन। याद रखें navigation pane. M S Word में एक चयनित पाठ का स्वरूपण, फॉर्मेटिंग कॉपी करने और अन्य पाठों पर प्रयुक्त करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? निम्न में से फॉर्मेट पेंटर का उपयोग किया जाता है। बच्चों, ये क्वेश्चन आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे और ये क्वेश्चन यहाँ इन वीडियोस में भी आपको मिल जाएंगे, क्योंकि यही वो क्वेश्चन है जो बार-बार रिपीट होते हैं और प्रैक्टिकली ज़्यादातर पूछे जाते हैं। अगर आपको वहाँ से सूटेबल ना लगे तो वीडियो देखकर भी आप यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं और वहाँ पर भी स्टडी कर सकते हैं।
जॉयस्टिक अलाइनमेंट द्वारा आप क्या समझते हैं? जॉयस्टिक अलाइनमेंट के द्वारा हम शब्दों के बीच रिक्त स्थान जोड़ना ताकि प्रत्येक पंक्ति के दोनों किनारे दोनों मार्जिन के साथ संरेखित हो। इंटरनेट के माध्यम से आप कंप्यूटर से अन्य कंप्यूटरों में फाइल भेजने की प्रक्रिया को निम्न में से क्या कहेंगे? अपलोडिंग कहेंगे, अपलोडिंग। नई पिवोट टेबल स्वतः निर्धारित रूप से लेआउट में होती है। कॉम्पैक्ट। एमएस वर्ड में स्वतः निर्धारित पेज ओरिएंटेशन में पेज की चौड़ाई पेज की ऊंचाई से कम होती है। एमएस वर्ड में ड्रॉप डाउन सूची में निम्न में से किस एमएस वर्ड में ड्रॉप डाउन सूची में निम्न में से किस सबसे छोटे फॉन्ट आकार को चयनित किया जा सकता है? आठ। एमएस वर्ड में हैगिंग इंडेंट बनाने के लिए निम्न में से किस शॉर्टकट कुंजी संयोजन का प्रयोग होता है? कंट्रोल प्लस टी का। एमएस वर्ड में एक बड़ा कैपिटल अक्षर होता है जिसका उपयोग किसी पैराग्राफ या सेक्शन की शुरुआत में सजावटी तत्व के रूप में होता है, वो ड्रॉप कैप के अकॉर्डिंग होता है। डाटा को इंटरनेट पर अधिक प्रभावी ढंग से स्ट्रीम करने के लिए निम्न में से किन छोटे खंडों में विभाजित करना होगा? पैकेट्स में। अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन कवर किए हैं ये CPCT EXAM के अकॉर्डिंग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। CPCT की एग्ज़ाम कभी भी हो, ये प्रैक्टिकली क्वेश्चन है जो इस एग्ज़ाम के लिए 100% रामबाण साबित होने वाली है। अगर आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो ये सारे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर ले और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें।